नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, कुशल होंगे। अभी जो फिलहाल जो मुद्दा चल रहा है HSSC TGT भर्ती में टीचिंग एक्सपीरियंस को लेके मुद्दा चल रहा है कि टीचिंग एक्सपीरियंस का जो पहले जो नोटिफिकेशन आया था उसमें ये था कि गवर्नमेंट के अंडर जो काम कर रहे हैं, हरियाणा गवर्नमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर जो काम कर रहे हैं उन्हें ही इसका बेनिफिट दिया जाएगा। तो हम ये मान के चल रहे थे कि जो टीजीटी साइंस और हरियाणा बोर्ड के किसी स्कूल में पढ़ा रहे हैं उन्हीं को इसका फ़ायदा मिलेगा। अब दिक्कत कहाँ होती है, सोशियो इकोनॉमिक का जो आपका लिस्ट आता है उस लिस्ट में ये मेंशन किया गया है कि अगर आप पीजीटी के लिए भी पढ़ा रहे हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है, यानी कि साइंस या इससे ऊपर का कोई भी आप अगर पढ़ा रहे हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अब यहाँ से समस्या क्या आ रही है, पहला, क्या सीबीएसई स्कूल जो हरियाणा में चल रहे हैं क्या वो हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। दूसरा सवाल ये है कि सर जो पीजीटी का एक्सपीरियंस है वो टीजीटी में काउंट होगा या नहीं होगा। तीसरा सवाल ये है कि सर अगर बैंक वालों को ये मिल रहा है या और भी कोई भी अलग जो डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, एजुकेशन के अलावा किसी डिपार्टमेंट में भी काम कर रहा है हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर, उसको जब एक्सपीरियंस का नंबर दिया जा रहा है तो फिर उन टीचर्स को क्यों नहीं जो पीजीटी की पोस्ट पे पढ़ा रहे हैं और हरियाणा में पढ़ा रहे हैं। तो इन सबको लेके मुद्दा है। My dear friends, ये मुद्दा मैं भी चेयरमैन सर के पास पहले भी गया है, उन्होंने साफ शब्दों में मना कर दिया है कि जो पीजीटी वाले हैं या फिर जो भी सीबीएसई स्कूल वाले हैं, या मैं कहूँ कि जो पहले जो आपका नोटिफिकेशन आया था एडवर्टाइजमेंट के समय, उसमें जो चीज़ें दी गई हैं उसी आधार पे वो सारी चीज़ें मानी जाएंगी। अब जैसे सोशियो इकोनॉमिक पे भी लास्ट इनका जो आया है वो आया है कि जो पहला नोटिफिकेशन आया था उसके आधार पे ही सोशियो इकोनॉमिक में फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट किया गया है। अब यहाँ पे कौन सा मानेंगे, ये ये पहले वाला मानेंगे या दूसरे वाला मानेंगे? तो यहाँ अब देखना ये रहेगा कि सर कि पॉसिबल कौन सा होना चाहिए। यहाँ से मेरे हिसाब से तो एलिजिबल आपके वो भी हैं जो पीजीटी पढ़ा रहे हैं, मेरे हिसाब से एलिजिबल वो भी हैं जो टीजीटी पढ़ा रहे हैं, और मेरे हिसाब से एलिजिबल वो भी हैं जो आपके, मैं बात करूं कि किसी भी सीबीएसई स्कूल में पढ़ा रहे हैं। और अगर वैसे देखा जाए तो हम में से लगभग 90% साथी टीचर किसी ना किसी संस्था में पढ़ा ही रहे हैं, तो वहाँ तो फिर एक्सपीरियंस वाले नंबर का कोई अलग से इम्पोर्टेंस रह नहीं जाएगा। अगर सबको वो मान्य करते हैं तो फिर मेरे हिसाब से एक्सपीरियंस वाले नंबर सबको बराबर मिलेंगे, तो वहाँ बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। तो अब सर इसका सॉल्यूशन क्या है? समस्या तो हम सबके सामने है, सॉल्यूशन क्या है? तो सॉल्यूशन ये है कि मैं अपने लेवल पे बात करूँ तो मंडे को मैं पर्सनली चेयरमैन सर से मिलके और इस मुद्दे को रखूँगा कि सर कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है, एक बार साफ साफ शब्दों में बता दिया जाए। फिर उसके बाद ये भी मैं पूछूंगा कि सर इनमें से कौन सा जो आपका नोटिफिकेशन है जिसे हम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, उस मुद्दे को भी रखेंगे कि पहले वाला सही है दूसरे वाला सही है, और अगर पहले वाला सही है तो बाकी के साथ ये धोखाधड़ी क्यों।
उस मुद्दे को भी मैं रखने वाला हूँ। लेकिन हम इंतजार कर रहे हैं कि मंडे तक कोई भी मेरा साथी पत्रकार जो इस वीडियो को देखे या हमारी बात अगर उस तक पहुंच पा रही है किसी भी माध्यम से, वो चेयरमैन सर से पूछ ले, नहीं तो मंडे को मैं पर्सनली जा रहा हूं। पर्सनली वहां से आपको या तो रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से या फिर मैं आपके सामने आके जो चेयरमैन सर बताएंगे उन्हीं शब्दों में आपको मैं बता दूंगा। तो my dear friends, मैं और मेरी पूरी टीम आप सबके साथ है। उम्मीद करते हैं कि जो भी एलिजिबल हैं, यानी कि जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रहे हैं, टीजीटी पढ़ा रहे, पीजीटी पढ़ा रहे हैं, उम्मीद करते हैं सबको ये आपका एक्सपीरियंस का बेनिफिट मिले। होप फॉर बेस्ट, हम आपके साथ हैं। और मैंने आपको डेट बता दी है आपको कि मंडे को मैं जाके पर्सनली मिल रहा हूँ, तो मंडे तक या तो कोई सॉल्यूशन आ जाता है या फिर वहाँ जाके हम मिलेंगे। जो भी साथी हमारे साथ चलना चाहे या जो भी साथी हमारे इस मुद्दे में हमारी मदद कर रहा है तो उसका तहे दिल से स्वागत है। और कमेंट बॉक्स में अपनी डिटेल दे सकता है। साथ मिलके इस मुद्दे को रखेंगे और उम्मीद करते हैं कि जो सही होगा वही मान्य होगा। ठीक है, फाइनली जय राम जी की, बाय बाय, टेक केयर।